आज हम उड़ीसा का और एक रेसिपी देखेंगे जिसको कहते हैं potalarasa. मतलब पोटल यहाँ पर परवल को बोलते हैं, यहाँ का लोकल लैंग्वेज जो उड़िया का है। तो यहाँ पर देखिए, मैं ये परवल को ऐसे उसको उसका स्किन नहीं निकालेंगे, उसका जो स्किन को स्क्रैच करके उसको ऐसे दो दो पीस लंबाई में, ये भी देखिए अलग तरह के काटे जाते हैं। इसका ये ऑथेंटिक रेसिपी है तो इसका काटने की स्टाइल भी इसी प्रकार की होनी चाहिए। इस सारे मैं पोटल परवल को इस तरफ ही काटी हूँ। देखिए, ये देखिए, इसे ट्रायंगुलर शेप में काटा जाता है। और उसके साथ में ये दस परवल ली हूँ और दो आलू, उसको भी, भी मैं ऐसे लंबाई में काटी हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पर हम ये तीन बड़े बड़े प्याज ले रही हूँ और ये दस लहसुन और एक इंच से डेढ़ इंच के करीब अदरक ले रही हूँ। तो इसको हम काट छील कर उसको काट कर हम इसको पीस लेंगे। तो मैं यहाँ पर पीस के रखी हूँ, ये देख लीजिए, अदरक लहसुन और प्याज को काट कर पीस कर रखी हूँ। कढ़ाई को गर्म करके उसमें मैं देसी घी डाल रही हूँ, चार से छः चम्मच। ये देसी घी इसमें करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। आप चाहे तो रिफाइंड में भी कर सकते हैं। और लास्ट को देसी घी उसको ऊपर से देकर सर्व कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं सारे परवल को भून फ्राई कर लूँगी, शैलो फ्राई। इसमें मेरा और भी घी लगेगा, देखिए। तो घी जितना लगेगा लगने दीजिए, उसको तो फ्राई करना पड़ेगा। तो बाद में घी को हम निकाल लेंगे। परवल के साथ भी मैं आलू को भी दे दे रही हूँ, एक साथ हम भून लेंगे इसको। इसको ढककर भून लेंगे। हम यहाँ पर ये नमक डाल देंगे इसमें। नमक डालने से इसके अंदर तक नमक का जो स्वाद चला जाएगा।
और जल्दी भी फ्राई हो जाएगा। यहाँ पर हम ये गोल्डन ब्राउन होने तक इसको शैलो फ्राई करके निकाल लिया। आप चाहे तो रिफाइंड तेल में भी फ्राई करके निकाल सकते हैं। फिर जब मसाला भूनेंगे तब ज़रूर देसी घी डालिए। ये देखिए मैं यहाँ पर देसी घी डाल रही हूँ। घी हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें मैं दो तेज पत्ता डाल रही हूँ और ये चार इलायची के दाने हैं, एक छोटा टुकड़ा सिनामन दालचीनी और दो लौंग और थोड़ा सा जीरा। ये सबको हम यहाँ पर डाल देंगे। ये चटक जाने पर अब हम इसमें ये जो अदरक प्याज लहसुन की पेस्ट बना के रखे थे उसी को ही डाल देंगे। ये पेस्ट हमारा बहुत छिटकता है तो हम इसको ढककर इसको पका लेंगे, भून लेंगे। अब हम इसमें धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर एक चम्मच, जीरा पाउडर आधा चम्मच दे रही हूँ क्योंकि हम लोग जीरा को तड़का लगाए थे। और ये कश्मीरी लाल मिर्च और ये मिर्च का पाउडर। मिर्ची आप अपने हिसाब से ही दीजिए। सबको हम यहाँ पर भून लेंगे। यूँ तो इसमें आप काजू का पेस्ट भी दे सकते हैं, लेकिन हम काजू का पेस्ट यहाँ पर नहीं दे रहे हैं क्योंकि हम प्याज ज़्यादा दे रहे हैं। अगर आप काजू का पेस्ट देना चाहते हैं, आठ दस काजू को उसको पीस कर टमाटर के साथ उसको डाल दीजिए, पर प्याज को थोड़ा कम कर लीजिए, दो प्याज लीजिए। यहाँ पर मैं छोटे छोटे तीन टमाटर को उबाल कर रखी थी। उबाल कर इसलिए दे रही हूँ कि ये जल्दी हो जाएगा, नहीं तो आप ऐसे कच्चा भी आप डाल सकते हैं, कच्चा को काट कर भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम हल्दी डालेंगे और नमक स्वाद अनुसार डालिए। पहले हम डाले थे भूनने, जब शैलो फ्राई कर रहे थे परवल में डाले थे, इसलिए मैं कम डाल रही हूँ।
अब हमारा ये मसाला तेल छोड़ने लगा है, तो इसमें हम ये जो परवल और आलू थे उसको डाल दे रही हूँ मैं। इसको मिला के भून लेंगे थोड़ा सा। अब हम इसमें जो ना एक नारियल का मिल्क डाल रही हूँ मैं। देखिए यहाँ पर ये नारियल का मिल्क उससे कैसे निकालते हैं, आप मेरे पोटल और पनीर रसा जो रेसिपी है उस वीडियो में जाके देख सकते हैं। यहाँ पर मैं एक नारियल का जूस डाल रही हूँ, मिल्क। आप एक से डेढ़ तक दस परवल के लिए, बड़े बड़े परवल के लिए एक से डेढ़ नारियल का मिल्क दीजिए। और हमेशा मैं पिछली बार जो वीडियो था पनीर रसा उसमें भी बोली थी कि आप नारियल की जो मिल्क निकाल रहे हैं उसको कम से कम पानी में निकालने की कोशिश कीजिए। इसको हम थोड़ा उबाल आने तक पकाएंगे क्योंकि इसके मसाले परवल के अंदर तक जाने चाहिए। तो यहाँ पर और एक मैं टिप दूंगी, आपके नारियल अगर मीठा नहीं है तो दो चुटकी से हाफ चम्मच तक आप शुगर का यूज़ कीजिए, तो आपका ये सब्जी बहुत टेस्टी लगेगा। अब देखिए ये तेल छोड़ने लगा है हमारा, ये potalarasa रेडी हो गया, जो भोज में तैयार होता है, शादी ब्याह या फिर थ्रेड सेरेमनी कुछ भी भोज हो उसमें ये तैयार होता है। अब मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा ये रेडी हो गया है। लास्ट को इसमें आप ग्रीन चिली ऐसे डालकर सर्व कीजिए और potalarasa का एंजॉय कीजिए। आपको ये सब्जी कैसा लगा ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट पर। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.